देते चलो चाहे तुम्हरे पास बहुत, काम ही क्यों न हो, अपनी बुराय करने वाले को अपने पास रखो, और उससे सीखो तुम एक अदुतिय, खजाना बन जाओगे, अपना कारिय खुद करो दुसरो, पर निर्भर मत रहो, हर इंसान अपने भविश्य का खुद रचियत है, तीन चीजे लंबे समय तक नहीं, चिप सकती सूर्य, चंद्र और सत्य, जैसे लापरवाही की वजह से, नर्म धास भी आपके हाथ को धायल कर सकती है, उसी तरह, धर्म के प्रती करी गई लापरवाही, आपको नर्क के द्वार पर पनुचा सकती है, उसने मेरा अपमान से जीवन जी सकते हैं, बुरायों से दूर रहने का एक ही तरीका है अच्छे विचारों को अपने जीवन में आने दीजिए, मुर्क ज्यानियों से भी नहीं सीख, पाते और ज्यानी मुर्क से भी सीख लेते हैं, जिन तरह तुफान एक बड़े पत्थर को नहीं हिला पाता उसी तरह शांत व्यक्ति को मान अपमान नहीं हिला पाते, विचारों में बहुत ताकत है तुम, जैसा सोचते हो वैसे ही बन जाते हो, अपने बराबर या अपने से समझदार, लोगों के साथ समझदार लोगों के साथ, सफर करने से अच्छा है अकेले सफर कीजिए, यदि आप किसी और के मार्ग में प्रकाशित करते हो, तो अपने आप, आपका रास्ता प्रकाश से भर जाता है, खुश रहना ही एक रास्ता है खुशी पाने का, जिस तरह एक मोंबत्ती से अनेक, मोंबत्ती जलाए जा सकती है इससे, मोंबत्ती का जीवन काम नहीं होता, उसी त या फिर ताकत, फ्रोद एक ऐसी आग है जो दूसरे का नुकसान करे या न करे खुद का, नुकसान जरूर करती है, अगर शरीर स्वास्थे नहीं है, तो हम अपने दिमाग को भी मजबूत नहीं बना पाएंगे, वर्तमान में जीओ, हर पल जीवन का आनंद लो, जीवन वह न शब्दों का चुनाव बहुत, सोच समझ कर करना चाहिए, शब्द दोस्त भी बना देते हैं और दुश्मन भी, शक्त दो अच्छे दोस्तों को और किसी भी अच्छे रिष्टे को बरबाद कर देता है, संतोश सबसे बड़ा धन है स्वास्थ्य, सबसे बड़ा उपहार है और बफादारी, सबसे बड़ा संबंध है, यदि आप सच में अपने आप से प्रेम करते हैं तो आप किसी को और कोई आपको डैक्ट नहीं पनुचा सकता, जीवन की सबसे बड़ी बिफलता है, हमारा असत्यबादी होना, जो दुसरों से इर्ष्या करते हैं उनको, कभी श आवधान रहना चाहिए, जंगली जानवर केवल आपके, शरीर को नुकसान पनुचा सकते हैं, और बुरे दोस्त आपके दिमाग को भी, बुजरा हुआ वक्त कभभी वापस नहीं आता, लक्षे तक पहुँचने से ज़्यादा, महत्वपूर्ण, यात्रा अच्छे से करन होता है, सभी गलत कार्य मन से ही, उप जाते हैं, अगर मन परिवर्दित हो जाए तो क्या गलत कार्य रह सकता है, मैं ये कभी नहीं देखता कि क्या, किया जा चुका है, मैं हमेशा देखता, हूं कि क्या किया जाना बाकी है, जो नाराजगी युक्त विचारों से मुक्त, र रहते हैं वही शांती पाते हैं